दोस्तों, आज के समय में हर कोई dream11 से करोड़पति बनना चाहता है, लेकिन ज़्यादातर लोगों को टीम का सही चुनाव करना ही नहीं आता। अधिकतर लोग भावनाओं में बहकर ही टीम बना लेते हैं। जैसे मानो मुझे रोहित शर्मा पसंद है तो मैं रोहित को अपनी टीम में सेलेक्ट कर लूँगा, भले ही रोहित शर्मा ने पिछले चार पाँच मैचों से एक भी रन न बनाए हो। और जैसे ही मैच स्टार्ट होता है दस मिनट के अंदर ही आपको एहसास हो जाता है कि आपने गलत टीम सेलेक्ट कर ली है। तो दोस्तों, यदि आपके साथ भी ऐसे ही होता है तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए। इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल एक नए तरीके से सिखाऊंगा कि एक बेस्ट विनिंग टीम कैसे बनाई जाती है, भावनाओं से ऊपर उठकर कैप्टन और वाइस कैप्टन का सही चुनाव कैसे करते हैं, और साथ ही साथ ये भी डिस्कस करेंगे कि dream11 team select करते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। इसके लिए सबसे पहले आपको dream11 application download करना होगा। डाउनलोड लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, सिंपली आपको इसे वहां से डाउनलोड कर देना है। डाउनलोड करते ही आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। नीचे आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पर क्लिक करते ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन से रजिस्टर कर देना है। नीचे आपको रेफर कोड का ऑप्शन दिख रहा होगा। यदि दोस्तों आप मेरा रेफर कोड यूज करते हैं तो पहली बार टीम चुनने पर आपको 50% डिस्काउंट दिया जाएगा। सिंपली invite code डालने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपकी मोबाइल फोन में एक ओटीपी सेंड हो जाएगा। दोस्तों ओटीपी डालने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर जितने भी अपकमिंग मैच हैं उसकी लिस्ट आपको देखने को मिल जाएगी। जैसे साढ़े तीन बजे मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स का मैच है और दोस्तों साढ़े सात बजे लखनऊ और गुजरात का मैच है। इसी तरह जितने भी अपकमिंग मैच हैं यहाँ आपको देखने को मिल जाएंगी। जिस भी मैच में आपको टीम बनानी है उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही आपको अलग अलग कॉन्टेस्ट देखने को मिल जाएंगे। हर कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करने के लिए एंट्री फीस अलग होती है और विनिंग प्राइज मनी भी अलग अलग होती है। जैसे मानो मैं इस कॉन्टेस्ट में भाग लेना चाहता हूँ, इसमें एंट्री फीस उनचालीस रुपये है। यदि आप मेरा invite code use करते हैं तो आपको यह कॉन्टेस्ट बीस रुपये में मिल जाएगा। इस कॉन्टेस्ट पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पर विनिंग लिस्ट देखने को मिल जाएगी। किस तरीके से रैंक वाइज आपको प्राइज मनी दी जाएगी। दोस्तों फर्स्ट रैंक आने पर आपको डेढ़ करोड़ रुपए, सेकंड रैंक आने पर आपको आठ लाख रुपए और थर्ड रैंक आने पर आपको चार लाख रुपए दिया जाएगा। इसी तरीके से आप इस लिस्ट को लास्ट तक देख सकते हैं। दोस्तों टीम बनाने के लिए आपको सिंपली ज्वाइन नाउ पर क्लिक कर देना है। मैंने आपको समझाने के लिए चेन्नई और लखनऊ का मैच लिया है, आप चाहो तो आप दूसरा मैच भी ले सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको टोटल 22 प्लेयर में से 11 प्लेयर को सिलेक्ट करना है। फर्स्ट कॉलम में आपको विकेट कीपर, सेकंड में आपको बैट्समैन, थर्ड में आपको ऑलराउंडर और फोर्थ में दोस्तों आपको बॉलर की लिस्ट देखने को मिल जाएगी। हमें हर कॉलम में टॉप के 11 प्लेयर को सेलेक्ट करना है जो उस मैच में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे मैंने अपनी टीम चुन ली है। आपको अपनी टीम देखने के लिए कि आपने सही टीम चुनी है या नहीं, इसके लिए दोस्तों आपको सिंपली नीचे प्रीव्यू पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप अपनी चुनी हुई टीम देख सकते हैं। यदि आप अपनी टीम से संतुष्ट हैं तो नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए।
अब दोस्तों यहाँ पर सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात आती है कैप्टन और वाइस कैप्टन की। सही मायनों में देखा जाए तो कैप्टन और वाइस कैप्टन के परफॉर्मेंस पर ही आपकी टीम की परफॉर्मेंस टिकी होती है। आपको जिस भी प्लेयर को कैप्टन या वाइस कैप्टन चुनना है उसका चुनाव दोस्तों आपको सोच समझकर करना होगा। उसके बाद आपको सिंपली सेव पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। ज्वाइन कॉन्टेस्ट पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं आप इस कॉन्टेस्ट में ज्वाइन हो जाओगे। यहाँ से दोस्तों बैक आने पर आप my team पर अपनी टीम देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आप चाहो तो आप और कॉन्टेस्ट में भी ज्वाइन हो सकते हैं, लेकिन दोस्तों मैं आपको सलाह दूंगा कि स्टार्टिंग में आप सिर्फ एक कॉन्टेस्ट में ही भाग लीजिए। जब आप इसे अच्छे से समझ आते हैं तो फिर आप अपने विवेक के अनुसार ज़्यादा कॉन्टेस्ट में भाग ले सकते हैं। अब जैसे ही दोस्तों मैच स्टार्ट होता है आप इसे लाइव भी दे सकते हैं। अब दोस्तों बात आती है कि यदि आप कोई कॉन्टेस्ट जीत जाते हैं तो फिर जीती हुई प्राइज मनी को आप अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफर करेंगे। सिंपली दोस्तों इसके लिए आपको अपनी प्रोफाइल पर क्लिक कर देना है। नीचे आपको विड्रॉल का ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर अपनी केवाईसी डिटेल सबमिट करनी है। उसके बाद दोस्तों जिस भी बैंक में आप पैसा ट्रांसफ़र कराना चाहते हैं उसे यहाँ पर ऐड कर दीजिए। कुछ समय बाद ही आपकी जीती हुई प्राइज मनी आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगी।